सामान्य अध्ययन के फाउंडेशन कोर्स में बायो अभी तक चल रहा है हमारा हमारा बेसिक बेसिक लगभग कंप्लीट है बायो। राजव्यवस्था आज से शुरू करेंगे। भारतीय राजव्यवस्था की जो मूलभूत अवधारणाएँ हैं वो देखेंगे इसमें। और ये जो बेसिक्स हैं अगर कंप्लीट हो गए आपके, न तो आपको एनसीईआरटी की ज़रूरत पड़ेगी, न तो किसी भी पुस्तक की, डायरेक्ट आप फैक्ट पे आ सकते हो। मुख्य परीक्षा की आप तैयारी यहीं से आरंभ कर दे रहे हो। ये न सिर्फ आपके प्रीलिम्स के प्रश्नों को समझने में आपकी मदद करेगा, कॉन्सेप्चुअल प्रश्नों को हल करने में आपकी मदद करेगा, कहीं आप बात कर रहे हो वहाँ पर बातों को समझने में, विवाद विवाद प्रतियोगिताओं में, इसके अलावा मुख्य परीक्षा में यहाँ से डायरेक्ट प्रश्न आते हैं अवधारणात्मक, उनको समझने में, तुलनात्मक अध्ययन करने में, चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मुख्य परीक्षा, या फिर साक्षात्कार में डायरेक्ट जो यहाँ से प्रश्न आते हैं वो आप हमेशा कॉन्फिडेंट रहोगे हर जगह के लिए। तो आइए शुरू करते हैं, देर न करते हुए परिचय आज से शुरू करेंगे। राजव्यवस्था क्या है, भारतीय राजव्यवस्था, भारतीय मतलब भारत से, भारत की, और राजव्यवस्था क्या है। तो राजव्यवस्था क्या है सबसे पहले ये समझेंगे। राजव्यवस्था दो शब्दों से मिलकर बना है, राज्य और व्यवस्था। व्यवस्था का अर्थ तंत्र से होता है। राज्य का हम अर्थ जब लगाते हैं तो लोग और सरकार, जनता और सरकार से लगाते हैं सामान्यतः। अभी हम राज्य पे पूरी तरह से नहीं आ रहे हैं। सामान्यतः अर्थ क्या होता है राज्य का? जनता या सरकार से। तो जनता और सरकार से जो मिली जुली संरचनाएँ होती हैं दो प्रकार की होती हैं, उनको कहते हैं सरकारी संगठन या फिर राजनीतिक संगठन। सरकारी संगठन, राजनीतिक संगठन, यहाँ भी जनता और सरकार है और राजनीतिक संगठनों में जनता और सरकार है। तो हम क्या कह सकते हैं कि राजव्यवस्था मूलतः दो शब्दों से बनी है, राज्य और व्यवस्था, जिसमें राज्य से आशय जनता से, सार्वजनिकता से एवं सरकार से होता है, जबकि व्यवस्था का अर्थ किसी तंत्र से होता है। अतः शाब्दिक अर्थ में राजव्यवस्था का जो अर्थ है, सरकारी संगठनों और राजनीतिक संस्थानों के मध्य बनने वाले संबंधों का अध्ययन करना होता है। इसमें राज्य एवं सरकार की अवधारणा निहित होती है। ये राजव्यवस्था की एक सामान्य सी परिभाषा है। अब राज्य की, राज्य की व्यवस्था मतलब राज्य को हमको समझना है कि राज्य होता क्या है। राज्य क्या होता है? तो राज्य वस्तुतः एक निश्चित संरचना होती है। राज्य एक निश्चित संरचना होती है, उसका निश्चित भूभाग होता है, उस भूभाग पर निवास करने वाले कुछ लोग होते हैं या जनसंख्या होती है, और ये जनसंख्या पर कोई सरकार शासन करती है। क्योंकि जनसंख्या, जनता रहेगी तो हो सकता है वो कभी उग्र हो जाए, एक दूसरे से उनके हित टकराएं तो आपस में मारपीट हो जाए।
ठीक, कोई अराजक हो जाए बहुत ज़्यादा, एक बड़ा समुदाय छोटे समुदाय को दबा सकता है, तो कुछ भी हो सकता है। तो व्यवस्था को सुचारू रूप से संचालित करने के लिए, शासन करने के लिए एक सरकार होती है। और ये सरकार कैसी होनी चाहिए? संप्रभु होनी चाहिए। संप्रभु सरकार का अर्थ क्या होता है कि सरकार जो निर्णय ले वो किसी बाह्य प्रभाव से प्रभावित न हो। जैसे पाकिस्तान है, कोई निर्णय लेगा तो चाइना से प्रभावित होता है, तो कहीं ना कहीं पाकिस्तान की सम, है तो संप्रभु, अंतर्राष्ट्रीय परिभाषाओं में परिभाषाओं में संप्रभु है, लेकिन अगर पूरे सभी निर्णय उसके चीन से प्रभावित होने लगे, चीन कहेगा तभी उसको उठना है, चीन कहेगा तभी बैठना है, चीन कहेगा तभी कुछ करना है, तब फिर वो संप्रभु नहीं रह जाएगी। जैसे भारत है, वो आंतरिक मामलों में किसी की दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं कर सक करता है और हर मंच पे यही भारत दोहराता है। तो भारत क्या है? संप्रभु देश है। तो अधिकतर देश एक सौ तिरानवे जो देश हैं यूएनओ में जो सदस्य हैं वो संप्रभु ही हैं, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ बाह्य प्रभाव वहाँ पर रहता ही है। लेकिन एक व्यापक दृष्टिकोण में अगर देखें तो हम उन्हें संप्रभु मान के चलते हैं, क्योंकि वो इस बात को स्वीकार नहीं करते हैं कि हम इनके कहने पर चल रहे हैं। तो वो बात अलग है, लेकिन यहाँ पर आप परिभाषात्मक जो समझ है उसको विकसित कर रहे हैं। तो संप्रभुता का अर्थ होता है कि आंतरिक मामलों में वो स्वयं निर्णय लेंगे, निर्णय लेने के स्वतंत्र हैं, कोई बाह्य दबाव यहाँ पर काम नहीं करेगा। अर्थात कोई यूएसए चाहे कि भारत के लिए कोई कानून बना ले तो ये संभव नहीं है, क्योंकि भारत संप्रभु देश है, तो इसको संप्रभुता कहते हैं। ठीक है, तो राज्य के इस तरह से चार अनिवार्य तत्व होते हैं। राज्य के कोई भू भौगोलिक अगर प्रदेश है वो राज्य है अथवा नहीं है ये जानना हो, उसके पास चार विशेषताएँ होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? उसकी निश्चित संरचना या निश्चित भूभाग होना चाहिए। उस निश्चित भूभाग पर निवास करने वाले लोग होने चाहिए, जनसंख्या होनी चाहिए, ऐसा नहीं वीरान हो। लोगों पर शासन करने के लिए सरकार होनी चाहिए, और ये सरकार कैसी होनी चाहिए? संप्रभु होनी चाहिए। तो ये चार अनिवार्य तत्व राज्य के स्वीकार किए गए हैं। तो चार आवश्यक तत्व कौन है? निश्चित भूभाग, निश्चित जनसंख्या, सरकार, और सरकार कैसी होनी चाहिए? संप्रभुता युक्त सरकार होनी चाहिए। ठीक है, दरअसल कभी-कभी राज्य और सरकार में अंतर नहीं किया जाता है, दोनों को एक ही अर्थ में बोल दिया जाता है, जबकि अंतर है। राज्य क्या है? एक भौगोलिक या संरचनात्मक इकाई है। क्या है? संरचनात्मक और भौगोलिक इकाई है या भौतिक इकाई है। लेकिन सरकार क्या है? राज्य की कार्यात्मक इकाई है। राज्य के लक्ष्यों को पूरा करने का काम सरकार करती है। राज्य को बनाए रखने का काम सरकार का होता है। राज्य के निर्णय लेने का काम सरकार का होता है। राज्य का स्वरूप कैसा होगा इसको निर्धारित करने का काम सरकार का होता है। राज्य की व्यवस्था को सुचारू रूप से चलाने का काम सरकार का होता है। तो राज्य एक भौतिक इकाई है, ये संरचनात्मक इकाई है, जबकि सरकार राज्य की कार्यात्मक इकाई है। अगर राज्य और सरकार में कोई अंतर आपसे पूछे तो। और भी अवधारणाएँ हैं, जैसे पूछा जाता है कि राज्य और राष्ट्र क्या होते हैं। राज्य और राष्ट्र क्या होते हैं। अक्सर राज्य और राष्ट्र को भी एक ही अर्थ में प्रयोग कर लिया जाता है, जबकि इसमें जमीन आसमान का अंतर है। राज्य के लिए मैंने आपको बताया कि राज्य एक राजनैतिक और प्रशासनिक इकाई है, जिसमें राज, जिसमें सरकार की निहितता और जनता की निहितता ये आ, होती है, व्यापक रूप से होती है। अर्थात राज्य में सरकार होनी ही होनी चाहिए, तभी राज्य का कोई अस्तित्व है। बिना सरकार और जनता के राज्य का अस्तित्व है नहीं। जबकि राष्ट्र इससे एक हाथ आगे निकल जाता है। ये भौगोलिक जो सीमाएँ हैं इसके परे जनता से बनी इकाई होती है। राष्ट्र एक सामाजिक इकाई है, साझा संस्कृति, साझा इतिहास को निर्धारित करने वाली इकाई। जब हम राष्ट्र की बात करते हैं इसका मतलब है यहाँ पे रहने वाले लोगों की बात करते हैं। जब हम राज्य की बात करते हैं तो हम यहाँ पर जनता और सरकार की बात करते हैं, भूभाग की बात करते हैं मुख्यतः, और संप्रभुता की बात करते हैं। तो जब हम राज्य की बात करते हैं तो हम संरचना की बात करते हैं, और संरचना कैसी है, लोग कैसे हैं, कितने लोग हैं, सरकार कैसी है, संप्रभुता युक्त है अथवा नहीं है, निश्चित भूभाग है अथवा नहीं है, सीमाएँ इसकी किस किस राज्य से लगी हैं, ये सब बात करते हैं जब हम राज्य की बात करते हैं। लेकिन जब हम राष्ट्र की बात करते हैं तो हम ये देखते हैं कि लोग कैसे हैं, अर्थात लोग परस्पर एक सूत्र में बंधे हुए हैं, तो वो कौन सी संस्कृति है, साझा संस्कृति, जिसको वो ऐतिहासिक रूप से साझा कर रहे हैं, वो कौन सा इतिहास है जो इन्हें जोड़े हुए है। ये है राष्ट्र और राज्य में अंतर। अर्थात राज्य को किसी क्षेत्र की जरूरत होती है, राज्य को किसकी जरूरत होती है, क्षेत्र की जरूरत होती है। लेकिन राष्ट्र को क्षेत्र की जरूरत नहीं होती है। जैसे भारत और पाकिस्तान की बात करें, मान लीजिए एक उदाहरण दे रहे हैं, भारत और पाकिस्तान, ये अगर अलग न हुए होते, ये अलग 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 नहीं हुए होते, या फिर अलग हुए भी तब भी एक दूसरे से जुड़े होते सांस्कृतिक रूप से। जैसे आपको एक उदाहरण दे रहा हूँ, करतारपुर कॉरिडोर, ये जब खोला गया और यहाँ पर जो प्रेम का तत्व है वो तनाव के तत्व से अगर अधिक हो जाता तब हम कह सकते थे कि ये राष्ट्र हैं, क्योंकि भौगोलिक सीमा को पार करके इनके बीच एकता पूरी तरह से बनी हुई है, तो ये राष्ट्र कहलाए जा सकते थे। जैसे अरब कंट्रीज हैं, अरब राष्ट्र कहा जाता है उनको। क्या कहा जाता है? अरब राष्ट्र कहा जाता है। क्यों? क्योंकि बारह राज्य हैं जिनको आप देश कहते हो। राज्य और देश में भी अंतर होता है, अभी बताएँगे। तो बारह राज्यों का समूह है अरब राष्ट्र, विभिन्न स्वतंत्र स्वतंत्र इसमें देश हैं, लेकिन चूंकि ये राष्ट्र शब्द एकता के सूत्र में इनको बांधता है, इसलिए इनको अरब राष्ट्र कहा जाता है। तो राष्ट्र क्या है? इसको किसी जमीन की आवश्यकता नहीं है, किसी निश्चित क्षेत्र की आवश्यकता नहीं है, ये लोगों से मिलकर बनी इकाई है। ये साझा संस्कृति को का द्योतक है, ये साझा इतिहास का द्योतक है, जो लोगों को एक सूत्र में बांधे रहती है। जैसे भारत राष्ट्र भी है और भारत राज्य भी है। राज्य क्यों है? क्योंकि ये चारों चीजें इसमें निहित हैं। राष्ट्र क्यों है? क्योंकि भारत एक साझा संस्कृति, साझा इतिहास को ये द्योतक है, इनको इंगित करता है। और यहाँ के जो लोग हैं वसुधैव कुटुंबकम की भावना से, सर्वे भवन्तु सुखिनः की भावना से, साझा भावना से, उत्तर से लेकर दक्षिण तक, पूरब से लेकर पश्चिम तक, विभिन्न नकारात्मक और अलगाववादी तत्वों के होने के बावजूद, सक्रिय होने के बावजूद एकता के सूत्र में बंधे हुए हैं। इनको वंदे मातरम गीत, जनगण मन, ये सभी जो सांस्कृतिक अवधारणाएँ हैं, कविताएँ हैं, एक सूत्र में पिरोती हैं। तो ये क्या है? राष्ट्र भी है, राज्य भी है। इसलिए भारत क्या है? राष्ट्र राज्य है। क्या है? राष्ट्र राज्य है। भारत क्या है? एक राष्ट्र राज्य है, अर्थात राष्ट्र भी है और राज्य भी है। अक्सर आप सुनते होंगे राष्ट्र राज्य क्या होता है, तो राष्ट्र राज्य वही है कि राज्य भी हो और राष्ट्र भी हो तो राष्ट्र राज्य है। अगर ये एकता के सूत्र में न बंधे होते तब फिर हम नहीं कह सकते थे ये राष्ट्र राज्य है। कभी-कभी ऐसी घटनाएँ होती हैं कि राष्ट्र राज्य की भावना संकीर्ण हो जाती है या फिर विवादित हो जाती है कि या क्या ये राष्ट्र राज्य है भी या नहीं है। तो अलगाववादी तत्व जब ज़्यादा सक्रिय हो जाते हैं तब ऐसा होता है। लेकिन फिलहाल अभी तक आज़ादी के बाद से, आज़ादी की लड़ाई में भी ये राष्ट्र राज्य की संकल्पना कायम रही है। खासकर राष्ट्र की संकल्पना भारत में हमेशा से कायम रही है।
एक और प्रमुख अंतर अगर पूछा जाए राज्य और राष्ट्र में क्या है, तो ये है कि राज्य बनाए जाते हैं, राज्य बनाए जाते हैं, राष्ट्र बनाए नहीं जाते हैं, ये बन जाते हैं। लोग एक साथ रहते हैं, एक दूसरे पर प्रभाव डालते हैं, एक दूसरे से संबंध कायम करते हैं, धीरे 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 एक एक तरह के त्यौहार मनाते हैं, एक तरह के कार्यक्रम में शामिल होते हैं, एक तरह के उत्सव मनाते हैं। तो ये धीरे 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 एकता के सूत्र में बनते बनते ये इतिहास, साझा इतिहास इनका हमेशा इनको एक सूत्र में बांधते हुए आगे बढ़ता है। तो राष्ट्र क्या है, ये बनते हैं एक लंबी प्रक्रिया के फलस्वरूप, जबकि राज्य क्या है, ये बनाए जाते हैं, इनका इनका सीमा निर्धारण किया जाता है, ये बनाए जाते हैं। राज्यों को कई हिस्सों में बांटा जाता है, कई जिलों में बांटा जाता है, लेकिन राष्ट्र क्या है, ये जिला, राज्य, प्रांत, इन सबसे परे हैं। महाराष्ट्र के व्यक्ति को बिहार से जोड़े रहेंगे, तमिलनाडु के व्यक्ति को उत्तराखंड से जोड़े रहेंगे। ये है, इसको राष्ट्र कहते हैं। आज भी दक्षिण भारत में अगर कोई अंत्येष्टि करनी होती है तो वो संगम इलाहाबाद में आएगा, बनारस जाएगा। ये क्या है? ये राष्ट्र की संकल्पना है। राज्य की संकल्पना में ये नहीं आता, ये जरूरी नहीं है सब। लेकिन राष्ट्र एक सूत्र में बांधे हुए है आपको, कहीं ना कहीं से किसी कोई ना कोई ऐसा शोर मिल जाता है जहाँ पे सभी जाकर मिल जाते हैं, इसको कहते हैं राष्ट्र। तो एक और प्रमुख अंतर राज्य और देश, राज्य और देश में क्या अंतर होता है, स्टेट और कंट्री में क्या अंतर होता है। दरअसल राज्य एक छोटी इकाई हो सकती है, देश एक बड़ी इकाई को द्योतक हो सकता है। मतलब एक देश में कई राज्य भी हो सकते हैं, कई स्वतंत्र राज्य, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका है, वहाँ पे कई स्वतंत्र राज्य हैं, लेकिन इनको एक सूत्र में बांधने वाला जो कार्य करता है वो कौन करता है? देश करता है। तो देश एक केंद्रीय इकाई होती है जो कई राज्यों को एक सूत्र में पिरोती है, है ना। नहीं, अगर सभी स्वतंत्र हैं तो एक दिन क्या कहेंगे कि हम संयुक्त राज्य अमेरिका से निकलना चाहते हैं, हम स्वतंत्र देश अपने आप को घोषित करते हैं। तो इन इन राज्यों को एकता के सूत्र में कौन पिरो रहा है? देश पिरो रहा है। भारत की स्थिति में ऐसा नहीं है, भारत देश भी है, राज्य भी है। भारत के लिए आप राज्य शब्द का प्रयोग कर सकते हैं, देश शब्द का प्रयोग कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये कि यहाँ के राज्य स्वतंत्र नहीं है पूरी तरीके से, यहाँ पे केंद्र का वास्तविक नियंत्रण होता है।
केंद्र के कानून प्रभावी होते हैं। हालाँकि राज्य अपने विषयों पर कानून बनाता है, सामान्य स्थिति में केंद्र अपने विषयों पर कानून बनाता है, समवर्ती सूची में दोनों बनाते हैं, ठीक। लेकिन आपात स्थितियों में, विदेशी राज्यों संबंध बनाने की स्थितियों में, संधि कायम करने की स्थितियों में केंद्र प्रभावी हो जाता है। केंद्र अपना एक प्रतिनिधि राज्यपाल के रूप में राज्य में हमेशा हस्तक्षेप के लिए रखता है। तो ये देखते हुए कहा जा सकता है कि भारत राज्य की भी भूमिका निभाता है, देश की भी भूमिका निभाता है समय समय पर परिस्थिति के अनुसार। तो जब राज्यों का अस्तित्व क्षीण हो जाता है तो भारत एक राज्य हो जाता है तब। क्यों? क्योंकि जो विभिन्न इकाइयाँ हैं वो राज्य न होकर के वो एक प्रांत के रूप में कार्य करती हैं, एक क्षेत्र के रूप में कार्य करती हैं। लेकिन जब सामान्य स्थिति होती है तब उत्तर प्रदेश एक राज्य होता है, पंजाब एक राज्य होता है और भारत एक देश होता है। आप मेरी बात समझ रहे होंगे। तो अवधारणा, मूल अवधारणा में यही अंतर है कि देश राज्यों को एक सूत्र में पिरोने वाली इकाई है। कभी-कभी राज्य शब्द का प्रयोग पूरे देश के संदर्भ में भी होता है, क्योंकि राज्य शब्द में चार बातें होनी चाहिए। कौन-कौन सी? निश्चित भूभाग, जनसं-, जनसंख्या निश्चित होनी चाहिए, सरकार होनी चाहिए और संप्रभुता होनी चाहिए। तो इसलिए इस, अ, अगर परिभाषा को देखें राज्य की और हम कहें भारत राज्य है या फिर उत्तर प्रदेश राज्य है, तो आपका उत्तर क्या होगा? चलिए हम आपका आज काम आसान कर देते हैं। निश्चित भूभाग भारत का निश्चित भूभाग है, सही है। निश्चित जनसंख्या भारत की निश्चित जनसंख्या है, सही है। सरकार भारत निश्चित सरकार है, बिल्कुल सही है। संप्रभुता, संप्रभुता युक्त सरकार है। मोदी जी जो कार्य करेंगे ओबामा पूछ कर या जो बाइडेन से पूछे थोड़ी करेंगे, है ना। तो निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है, संप्रभु है। उत्तर प्रदेश की अब बात करते हैं। निश्चित भूभाग है, सही है। निश्चित जनसंख्या है, सही है। सरकार सही है, संप्रभु है। अब यहाँ पर आकर प्रश्न पूरा आपका घूम जाता है। संप्रभु है, बताएँ है कि नहीं है? सामान्य स्थिति में संप्रभु है, अपने मामलों में निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र है। लेकिन जितने भी राज्य हैं, अगर पूरी तरह से संप्रभु हो जाए ये उत्तर प्रदेश, तो कल को अराजकता हो सकती है। कल को ऐसे भी निर्णय ले सकता है कि केंद्र के या फिर जो देश की जो एक सूत्रता है, जो एकता है, उसको विखंडित कर दे, ऐसे कुछ कानून बन सकते हैं। नहीं, तब वहाँ पर केंद्र हस्तक्षेप करेगा। आपात स्थितियों में केंद्र हस्तक्षेप करेगा, राष्ट्रपति शासन लगाना होगा तो केंद्र हस्तक्षेप करेगा, निर्देश देगा। इसलिए संप्रभु नहीं है।
इसलिए संप्रभु नहीं है, स्वायत्त कहीं ना कहीं आप कह सकते हो। तो ये जो प्रदेश है हमारे, ये संप्रभु ना होकर के ये प्रांत की भूमिका निभाते हैं, ना कि राज्य की भूमिका निभाते हैं। दरअसल भारत जो है ये एक राज्य है और देश भी है। देश किस रूप में है? जब ये विभिन्न राज्यों को एक सूत्र में पिरोता है। इसके लिए राज्यों की संप्रभुता के जो विशेषता है, जो संप्रभुता की अवधारणा है, उसको कमजोर करता है। तो संप्रभुता की अवधारणा को कमजोर करना यहाँ आवश्यक हो जाता है देश को एक सूत्र में बांधने के लिए, ये ध्यान रखिएगा आप। तो ये अवधारणात्मक अंतर है, यहाँ पर स्पष्टता होनी चाहिए आपकी कि राज्य वास्तव में ये प्रदेश हैं जिनको आप राज्य कहते हो, या फिर हमारा देश राज्य है। तो वास्तविक रूप से भारत एक राज्य है, न कि विभिन्न जो प्रदेश हैं वो राज्य हैं। हालांकि हम सामान्य अर्थों में प्रयोग करते हैं, राष्ट्र के अर्थ में राज्य का, राज्य के अर्थ में देश का, लेकिन जब Indian Polity आप पढ़ोगे तो यहाँ पे राष्ट्र, राज्य, राज्य, प्रांत, देश, इसमें मूलभूत अंतर होते हैं, और जो मूलभूत अंतर होते हैं यही होते हैं जो हमने आपको बताया। अब सरकार क्या होती है? तो सरकार वस्तुतः राज्य की कार्यात्मक इकाई होती है। राज्य की संपूर्ण क्रियाशीलता सरकार पर ही निर्भर करती है। राज्य कैसा होगा, राज्य के क्या निर्णय होंगे, राज्य स्वयं निर्णय नहीं करता, भूगोल ये निर्णय नहीं करता है। राज्य की कार्यात्मक इकाई सरकार है। सारे निर्णय, सारे नियम कानून, ये सब सरकार तय करती है। तो राज्य की संपूर्ण क्रियाशीलता सरकार पर ही निर्भर करती है। सरकार राज्य को संचालित करती है और राज्य अपने उद्देश्यों की प्राप्ति सरकार रूपी संस्था के माध्यम से करता है। राज्य के उद्देश्य क्या हैं? वही जो हमारे संविधान के उद्देश्य हैं, उद्देशिका में जो वर्णित हैं, और उद्देशिका में नहीं तो जो हमारे उद्देश्य हैं, राज्य के जो उद्देश्य हैं, उनका निर्धारण, उन उद्देश्यों की प्राप्ति कौन करता है? सरकार करती है। संप्रभुता क्या है? जैसा कि मैंने बताया कि संप्रभुता का शाब्दिक अर्थ असीम सत्ता से होता है। इससे आशय निर्णय लेने की ऐसी क्षमता से है जो बाह्य दबाव से प्रभावित नहीं होती है। सरकार के स्वरूप के बारे में बात करेंगे कि सरकार के कितने स्वरूप होते हैं। तो दो आधार हैं सरकार का स्वरूप निर्धारण करने के लिए। अरस्तु ने दो आधार बताए हैं सरकार के स्वरूप को समझने के लिए। पहला कि सरकार कितने लोगों द्वारा संचालित हो रही है, दूसरा ये कि सरकार का संचालन किन लोगों के हित में किया जा रहा है। इन दो आधारों पर सरकार के स्वरूप का निर्धारण हम कर सकते हैं। अब सरकार कितने लोगों द्वारा संचालित हो रही है, इस आधार पर अगर हम बात करें तो मुख्यतः राजतंत्र, कुलीन तंत्र, बहुतंत्र में सरकार को बांट सकते हैं। राजतंत्र क्या होता है? सरकार का संचालन एक व्यक्ति के द्वारा किया जाता है।
और ये जो व्यक्ति होता है ये वंशानुगत रूप से पद की प्राप्ति करता है, इसको क्या कहते हैं? राजतंत्र कहते हैं। मतलब राजा का बेटा ही राजा होगा। कुलीन तंत्र, सरकार का संचालन समाज के कुछ उच्च कुलीन लोगों द्वारा ही किया जाता है, मतलब इसी कुल का व्यक्ति ही राजा बनेगा। कई कुल हैं, कई जातियाँ हैं, कई समुदाय हैं, लेकिन एक विशेष कुल का ही व्यक्ति राजा बनेगा, अगर ऐसी व्यवस्था हो तो उसको कुलीन तंत्र कहते हैं। बहुतंत्र, सरकार का संचालन समाज के जो अधिसंख्य लोग हैं, बहुसंख्यक लोग हैं, उनके द्वारा किया जाए तो बहुतंत्र कहलाएगा। जैसे मान लीजिए पाकिस्तान में बहुतंत्र, वहाँ पर सरकार का संचालन अधिसंख्य लोगों द्वारा अगर किया जाए, जो बहुसंख्यक हैं वही सरकार में बैठे, अल्पसंख्यकों को अधिकार न हो कोई भी राजनीतिक, हालाँकि पाकिस्तान में दे दिया गया, अंतर्राष्ट्रीय दबाव काम किया है वहाँ पे, लेकिन बहुत सूक्ष्म रूप से देखने को मिलता है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं बहुतंत्र का थोड़ा सा पर्याय पाकिस्तान में देखने को हमें मिलता है। तो बहुतंत्र मतलब सरकार का संचालन समाज के जो अधिसंख्य लोग हैं उनके द्वारा, जैसे कि चार कम्युनिटी है कहीं पर, चार जातियाँ हैं मान लीजिए, इन जातियों में से जो मान लीजिए ए बी सी डी, ये चार जातियाँ हैं, इनमें डी जाति जो है इसकी संख्या अन्य जातियों की अपेक्षा अधिक है। तो बहुतंत्र तब क्या होगा, ये ही राजा बने अगर बार बार इसी को अधिकार हो राजा बनने का, तो इसको कहेंगे बहुतंत्र, अर्थात जिसकी ज़्यादा संख्या वही बनेगा राजा। सरकार का संचालन किन लोगों के हित में किया जा रहा है, इस आधार पर तानाशाही, वर्णतंत्र और लोकतंत्र में हम बांट सकते हैं सरकार के स्वरूप को। तानाशाही या जिसको निरंकुश तंत्र, निरंकुशशाही भी कहते हैं, इसमें शासक अपने हित के लिए शासन करता है, वो जनता के हित को ध्यान में नहीं रखता है, वो अपने हित के लिए शासन करता है, अपने हित के लिए निर्णय लेता है, वो चाहे जनता जाए भाड़ में, तो इसको कहेंगे तानाशाही। वर्णतंत्र, शासन का संचालन समाज के कुछ वर्ग विशेष के हितों के अनुरूप किया जाता है, तो उसे कहेंगे वर्णतंत्र। आप एक नारा सुनते होंगे, बहुजन हिताय बहुजन सुखाय। तो बहुजन हिताय ये जो नारा दिया गया था, जब जिन परिस्थितियों में दिया गया था वो परिस्थितियाँ तो सही थी, लेकिन आज की परिस्थिति में संविधान इस बात की इजाज़त नहीं देता है। संविधान कहता है सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय, सबका सुखी, सबके सुख में ही देश का सुख निहित है, नहीं तो ये वैमनस्य पैदा करता है। तो लोग परिस्थितियों का गलत लाभ उठा करके आज गलत गलत नारे देते हैं। जिन परिस्थितियों में ये नारे दिए गए थे तब की परिस्थितियाँ अलग थी, आज की परिस्थितियाँ अलग हैं। आज संविधान में लिख दिया गया है, सबकी समानता की बात लिखी गई है। हालाँकि उस समानता में भी असमानता की बात की गई है कि समानता अगर उद्देश्य है, उसको प्राप्त करने के लिए अगर असमानता को अपनाया जाए तो गलत नहीं है। लेकिन कहीं से भी ये सर्वजन हिताय की अवधारणा को कहीं से भी ये काटती नहीं है, इसको नकारती नहीं है। आज सरकार का जो नारा है सबका साथ सबका विकास, उस पर कार्य कितना हो रहा है बहस की बात है, लेकिन सबकी बात हो रही है। तो जब भी सुख की बात हो, सबके सुख की बात हो, तो सर बहुजन हिताय मतलब बाकी के जो जन बचे हैं, जो अल्प जन बचे हैं, उनका क्या, उनको मार के भगा दोगे? तो यहाँ से ये अवधारणाएँ निकल कर आती हैं, तो ये नकारात्मकता है। तो वही है बात है कि वर्णतंत्र की शासन का संचालन समाज के कुछ वर्ग विशेष, अगर सरकार यही कार्य करने लगे कि जो अल्प समुदाय है, अल्पसंख्यक हैं, जो जातियाँ अल्प संख्या में हैं, इनकी संख्या बहुत कम है, उनको ध्यान में रख कर न रख करके उनके हितों को साधने, उनको, उनके हितों को दूर करके, अब उसकी, उनकी उपेक्षा करके सिर्फ जो ज़्यादा संख्या में है लोग उनके लिए ही कार्य करे केवल, तो कहा जाएगा ये वर्णतंत्र है। ऐसा नहीं है कि ऐसा देखा नहीं गया है भारतीय राजनीति में, कदापि आप ऐसा देख सकते हो कि कभी-कभी कुछ विशेष वर्गों के लिए ही काम किए गए हैं, और चाहे जो वर्ग हों, कुछ विशेष वर्गों को, कुछ विशेष धर्म के लोगों को उपेक्षित कर दिया गया है क्योंकि वो वोट बैंक नहीं है। तो कहा जा सकता है कि उस समय जब ऐसा कार्य किया जाता है तो ये सरकार, चाहे लोकतांत्रिक सरकार हो, वर्णतंत्र में तब्दील हो जाती है। लेकिन यहाँ पर आप अंतर कर रहे हो तो व्यापक अंतर देखोगे केवल लोकतंत्र, जो कि भारत की विशेषता है। भारत में क्या है? लोकतंत्र है, संवैधानिक लोकतंत्र है, मतलब संविधान द्वारा स्थापित लोकतंत्र है। तो लोकतंत्र क्या होता है? जब सरकार का संचालन समाज के सभी वर्गों या सभी लोगों के हितों के अनुरूप किया जाता है, तब कहा जाता है लोकतंत्र है। यहाँ पे होती है सर्वजन हिताय की बात, यहाँ पे होती है सर्वजन सुखाय की बात, यहाँ पे होता है सबका साथ सबके विकास, सबका विकास की बात। यह है लोकतंत्र, जहाँ सरकार का संचालन समाज के सभी वर्गों, सभी लोगों के हितों के अनुरूप किया जाता है। कहीं से आता हो, किसी भी जात से संबंधित हो, किसी भी धर्म से संबंधित हो, किसी संप्रदाय से संबंधित हो, तब ये लोकतंत्र की परिभाषा होगी। इसके अलावा भी आ, कुछ और भी अवधारणाएँ हैं, प्रचलित शब्द हैं जो आपकी नज़र में आते हैं। जैसे राजतंत्र हमने बताया, ये सरकार का प्राचीनतम रूप है। इसमें सरकार का संचालन राजा रानी द्वारा होता है। राजा का पद इसमें वंशानुगत होता है। लोकतंत्र, लोकतंत्र से आशय एक ऐसे शासन से होता है जिसका संचालन लोगों द्वारा तथा लोगों के लिए किया जाता है। निरंकुश तंत्र, यह राजतंत्रात्मक व्यवस्था का निकृष्टतम रूप है। निरंकुश तंत्र भी राजतंत्र व्यवस्था में देखा जाता है, इसका निकृष्टतम रूप है ये। शासन का संचालन स्वेच्छाचारी राजा द्वारा होता है। आप लुई सोलहवां के बारे में सुने होंगे, जो फ्रांस का राजा था, जिसकी वजह से, जिसकी नाकामियों की वजह से ही फ्रांस की क्रांति हुई थी और स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व जैसी आधुनिक आधुनिक अवधारणाओं का जन्म हुआ था। निरंकुशता थी, मतलब अपना पेट भरना चाहिए, अपनी विलासिता पूर्ण होनी चाहिए। जनता रोटी के लिए मर रही थी उस समय, और रानी ने क्या कहा था, अगर तुम्हारे पास रोटी नहीं है तो ब्रेड खा लो। तो ये कहाँ हो सकता है, ये निरंकुश तंत्र में ही होता है ऐसा। कुलीन तंत्र, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने आपको बताया अभी सूक्ष्म, यहाँ पे देख लीजिए। समाज के कुछ उच्च कुलीन लोगों द्वारा ही शासन किया जाता है। व्यक्ति की ऐसी कुलीनता जातिगत या धन संपत्ति के आधार पर हो सकती है। अधिनायक तंत्र, ये भी आपको सुनने को मिलता होगा। इस प्रकार के शासन में व्यक्ति एक बार जनता का विश्वास जीतकर हस्तापित हो जाता है, लेकिन बाद में मनमाने ढंग से शासन करने लगता है, तो इसको अधिनायक तंत्र कहते हैं। ठीक है, अधिनायक तंत्र की विशेषता आप देख सकते हो, जैसे आप उत्तर कोरिया में देख लीजिए। उत्तर कोरिया में क्या हुआ, जो पहला राजा हुआ, इसका जो पिता था, जो वर्तमान में है किम जोंग उन, वो जनता का विश्वास उसको हासिल था, उसने राज रा, सत्ता प्राप्त की, लेकिन उसके बाद फिर सब कुछ उसके अनुसार हो गया, मनमाने ढंग से शासन करने लगा, तो इसको अधिनायक तंत्र कहेंगे। तो उम्मीद है आज के छोटे से वीडियो में आपको अवधारणात्मक समझ अपनी शुरुआत चूँकि आपकी हो रही है, इसलिए हो सकता है कन्फ्यूज़न हो। अगर कन्फ्यूज़न है तो आप हमारे नंबर, जो WhatsApp नंबर है nine four five three double seven five zero three nine, इस पे WhatsApp करके हमसे प्रश्न पूछ सकते हैं आज की क्लास से संबंधित। तो मैं ये समझता हूँ कि मैंने अपनी तरफ से कोशिश की है आपको चीज़ें समझाने की, लेकिन फिर भी चूँकि शुरुआत है आप लोगों की, एकदम आधार से शुरू कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आपको डाउट होगा मन में, वो ज़रूर पूछेगा, नहीं पूछेंगे तो मज़ा नहीं आएगा फिर पढ़ने में। ठीक है, तो ये WhatsApp नंबर है, इस पर ज़रूर पूछिएगा। बाकी लोग जो फाउंडेशन कोर्स से जुड़ना चाहते हो, एकदम शुरुआत से अपनी तैयारी करना चाहते हो, तो प्रीलिम्स मेंस के साथ साथ इसके साथ प्रीलिम्स और मुख्य परीक्षा, तो वो जुड़ सकते हैं nine four five three double seven five zero three nine पे WhatsApp करके। बहुत बहुत धन्यवाद।